बढ़ते हैं आगे। चुनाव आयोग ने मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा सीट पर उपचुनाव का ऐलान कर दिया है, जहां 10 जुलाई को वोटिंग कराई जाएगी। अब 13 जुलाई को मतगणना पूरी होने के बाद नतीजों का ऐलान कर दिया जाएगा। लोकसभा चुनाव से पहले छिंदवाड़ा में BJP ने बड़ी सेंधमारी की थी। कमलनाथ के करीबी कहे जाने वाले विधायक कमलेश प्रताप शाह ने पद से इस्तीफा दे दिया था और BJP में शामिल हो गए थे। उनके इस्तीफे के बाद अमरवाड़ा सीट खाली हो गई थी। अब इस पर 10 जुलाई को उपचुनाव होंगे। तेरह जुलाई को अमरवाड़ा सीट पर मतगणना होगी और नतीजे आएंगे। कमलेश प्रताप शाह के इस्तीफे के बाद ये सीट खाली हुई थी। छिंदवाड़ा की अमरवाड़ा सीट पर उपचुनाव को लेकर ज्यादा जानकारी दे रही है हमारी संवाददाता अमृतांशी जोशी।
चुनाव आयोग ने मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा सीट पर उपचुनाव घोषित कर दिए हैं। आने वाली 10 जुलाई को अमरवाड़ा विधानसभा में उपचुनाव आयोजित किए जाएंगे। इसको लेकर बाकायदा चुनाव आयोग ने कार्यक्रम जारी कर दिया है, जिसमें 14 जून को अधिसूचना जारी होने के बाद नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नामांकन की ये प्रक्रिया 21 जून तक चलेगी। 26 जून को नाम वापसी की तारीख यहाँ पर चुनाव आयोग ने दी है। 10 जुलाई को चुनाव आयोजित किए जाएंगे और 13 जुलाई को परिणाम आ जाएंगे। अमरवाड़ा सीट बेहद ही महत्वपूर्ण है। छिंदवाड़ा से जो कांग्रेस में विधायक रहे थे कमलेश प्रताप शाह, वो जब BJP में शामिल हुए तो उन्होंने यहां पर इस्तीफा दे दिया था, विधानसभा को अपना इस्तीफा सौंपा था, जिसके बाद अब उनकी विधानसभा में चुनाव आयोग ने उपचुनाव करने का फैसला लिया है। छिंदवाड़ा की एक विधानसभाओं में से एक अमरवाड़ा जो है वो आती है और कमलेश प्रताप शाह जो कि अब BJP में शामिल हो गए हैं, वो करीब तीन बार यहाँ से विधायक रह चुके हैं। क्योंकि ये माना जा रहा था इसके पहले कि छिंदवाड़ा कमलनाथ का गढ़ है, लेकिन इस बार लोकसभा चुनावों में BJP वहां पर सेंध लगाने में कामयाब रही। लेकिन अभी भी अगर अमरवाड़ा को हटा दिया जाए तो सभी विधानसभा सीटें कांग्रेस के पास हैं और खुद कमलनाथ भी एक सीट से विधायक हैं। लेकिन अमरवाड़ा के जो विधायक हैं, जब वो BJP में शामिल हुए उन्होंने अपना इस्तीफा सौंपा। अब यहाँ पर कयास लगाए जा रहे हैं कि BJP दोबारा से कमलेश प्रताप शाह को ही अमरवाड़ा से BJP के चेहरे के रूप में घोषित कर सकती है। हालांकि सियासत अब इस आ, हम कह सकते हैं सीट पर पूरी तरह से होने वाली है, क्योंकि लोकसभा चुनाव जीतने के बाद BJP पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है, लेकिन कमलनाथ को अभी भी कहीं ना कहीं उम्मीद है कि वो अपने जो है एक तरीके से कह सकते हैं जो गढ़ उनका माना जाता है, कांग्रेस के अलावा कमलनाथ का गढ़ महत्वपूर्ण तरीके से माना जाता था। हालांकि BJP उसको तोड़ने में कामयाब रही। कमलनाथ चाहेंगे कि उनकी जो एक सीट है वो और बचाकर रखें और वो कांग्रेस के पास ही रखें। उम्मीद की जा रही है कि BJP जल्द ही इन नाम की घोषणा भी कर सकती है। कमलेश प्रताप शाह को दोबारा से मौका दिया जा सकता है, लेकिन कांग्रेस यहाँ पर कोई नया चेहरा उतारने की तैयारी में है। कांग्रेस कोई नए चेहरे को यहाँ से उतार सकती है, लेकिन सियासत अब इस सीट को लेकर पूरी जो है वो देखने को मिलने वाली है। 10 जुलाई को कौन वो दो चेहरे होंगे मुख्य जो कि आमने सामने होंगे और 13 जुलाई को किसके पास ये सीट आती है, क्या वो BJP जो है वो कामयाब होगी या फिर कांग्रेस, ये फिलहाल देखना जरूरी होगा। आने वाले दिनों में और भी सीटों पर मध्य प्रदेश के उपचुनाव आयोजित होने की संभावना जो है वो देखी जा रही है, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया की सांसद की सीट खाली होगी, शिवराज सिंह चौहान भी अपनी सीट से इस्तीफा देंगे और भी कई सीटों पर उपचुनाव हो सकते हैं। हालांकि अभी तक रामनिवास रावत और निर्मला सप्रे, जो कि दो विधायक BJP में शामिल हुए हैं, उन्होंने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया है, लेकिन मध्य प्रदेश की कई सीटों पर आने वाले दिनों में उपचुनाव आयोजित होंगे। भोपाल से कैमरा पर्सन राजू बाथम के साथ अमृतांशी जोशी, NDTV.